नमस्कार दोस्तों आज का टॉपिक आपका लास्ट सेट टी है मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमने 20 सेट डिसकस कर लिए आज का आखरी सेट सेट नमबर टी है जिन्टों ने मेरे अभी तक के बाकी के सेट नहीं देखे थे प्लीज देख लीजेगा बहुत अच्छे लेवल की कुईशन्स हैं पी आटी टेस्स सीरी जो जन्रेट की गई है सर के द्वारा बहुत ही जो बदर्स कुईशन्स थे तो आज मेरा अकरी सेट है और बहुत से स्टुडेंट यह जिन्हों अभी तक एक बीस सेट नहीं देखा है तो उन सबसे रिक्वेस्ट क कवर होजेगा लेकिन इसको बनाने के लिए मुझे बहुत महनत करनी पड़ी है तो आप से यही रिक्वेस्ट है कि आप देख लीजेगा अधरवाइस वही है बहुत सारे कुईशन्स ऐसे होंगे जो आपको आने वाले पेपर में चाहे वो पिया ऐसा नहीं है यहा पर पी पीजिटी पीश्टी वाले नहीं देखोगे अगर मेरी वीडियो यहां पर सुन रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही सुनहरा आफसर है ऐसे कुईशन्स को देखने का कि जो पी आटी में पूछे जाते हैं वो टीजिटी वाले कहते हैं कि हम नहीं करेंगे लेकिन आ जाते हैं तो वो पी आटी वाले टीजिटी वाले जरूर करें और टीजिटी वालों को भी पी आटी वाला पेपर देखना चाहिए ऐसा नहीं है और बहुत अच्छे लेवल के कुईशन्स हैं सिरफ पी आटी के लिए नहीं यह टीश्टी पीश्टी के लिए पी डिजाइन बोल सकते बढ़ते हैं ज्यादा बात ना करते हुए आज का आकरी है इसलिए थोड़ा सा ज्यादा बोल दिया है तो आप देख लीजेगा आपको बाकी के सारे पेपर भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे ठीक है प्लेस्ट प्लेस्ट प्लेस्टोर पे अप्लिकेशन डाउलोड क करेंगे नीचे डिस्केप्शन में लिंक है उसमें भी आपको बहुत सी वीडियो देखने को मिलेंगी आज का पहला कोईशन है कोईशन नंबर 50 यह आपका लास्ट सेट का है जैसा कि आप सभी को पता है एक आखरी कोईशन आपके होंवक के लिए रहता है तो यह आपका ए 13, 7, 27, 13 है, 7 है, 27 है, अब 7 और 13 से 27 कैसे बन रहा है, देखो 7 का दो गुना क्या होता है, 14 है ना, 14 और 14 और 13 का सम कितना होता है 27, क्लियर है, सिमिलर वे में अगर हम देखें तो 54,45,144, यह है 54,144, अगर मैं 45 का दो गुना करूं, तो 45 का दो गुना 90 और उसमें 54 ठीक है, यहाँ पे, बाकी का थारड वाला आप देखें, थारड वाला देखें, क्वेशन माख है 32 है और 38, 68 है, ठीक है, प्वेशन माख है 32 और 68 है, तो 32 का दो गुना करना है कितना होगा, 4,64, तो 68 पे से क्या माइनस करूं? 64, यहाँ पे 4 आ ज़ेगा, ठीक है, तो आपक बहुत अच्छा लग रहा है बताते हो कि मैंने 20 सेट करा दिये तो भई जिन भी स्टुजेंट्स ने नहीं देखा तो देख लेज़ेगा बहुत इंटरस्टिंग कुईशन्स देती है और इसके बाद इस सेट के अंदर पर कोई होंबग ने देने वाली होंबग सिर्फ यह र बाकि कोई प्रॉब्लम नहीं है कमेंट कीज़े ना किज़े ढागी है वीदियो कैसी है foods है यह लारि में जरूर बताऊских लास्ट वीडियो में इस लास्ट वीडियो में कमेंट शेंच्श में जरूर बतादाना। आपके मोटिवेशन का तो जरूरत है, बिना मोटिवेशन के कोई काम नहीं होता, आप मोटिवेट करेंगे, तो आपको बहुत सारी और वीडियो भी देखने को मिलेंगी, और इसके बता भी सकते हैं, आपको इस पेपर के, जो भी इस पेपर है, उसमें कौन सा सब्जेक्ट अब चाहिए, नात्स बना दूंगी, इंग्लिश बना दूंगी, पैडगोजी गएगे, जो भी कहेंगे, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, कम्प्यूट साइंस, बताइगा, अब इसके अंदर आपको क्या ओप्शन बताना है, 41 कोईशन आप सब के सामने, यहां पर आपका, इसमें आप फिल करें, इसका, इसका, I think, सगें अप्शन होना चीए साहिए, A, B, B, फिर आपका, A, A, ग, 3, A, फिर तीन बार, B, फिर चार बार, A, फिर चार बार, B, तीक इस ठाइप से ही आपका, सेकें आनसे इसका, और इसका रूपर बताँ होगा, न सारे members यकठी होंगे तो आपकी family बनेगी टिक है एक localities इकठी होगी तो में पूरी city यूँदी ते पूरी country बनेगी मतलब यह हैं इस तो क्या option तो क्या ऑपको आपका इसके according 3 पे है मेंबर 3 1 4 2 5 मतलब यह पहला ही हो गया यह तो ठीक है तो आपका इसका कौनसा आंसर प्रेक्ट हो जाएगा आपका इसका फर्स्त आंसर प्रेक्ट हो जाएगा ठीक है फर्स्ट ओप्शन next question next question है question number 43 43 question पे बात करते हैं फिर से dice का इसा अभी तक एक भी पेपर नहीं गया जिसमें dice का question आपको देखने को ना मिलाओ 4 के अपॉजिट क्या है देखिए अब इसमें 4 तो कहीं है ही नहीं आप कहीं ही नहीं तो देखिए यहाँ पर 3 नंबर है और सेम नंबर है सेम प्लेस पे क्या होता है 15 के पोजिट हो जाएगा और आपका 2 6 के पोजिट हो जाएगा 3 किस के पोजिट है जो नंबर विजिबल नहीं है 3 के पोजिट कोन है 4 तो मतलब 4 के पोजिट कोन हो जाएगा 3 तो इसका कॉन सा अंसर करेक्ट है 1. इसका 1st option correct option है next question next question है कोई नंबर 44 आपको बताना है की एक मिनिंग्फुल वर्ड बनाना है तो इसको अरेंज करना पड़ेगा इसको करक्पड़न कोई त्रिक नहीं है अपनिकी प्छाइल सबदेगे नहीं कर तो ये अर्त कर सकता है 4 4 4 4 तो एक है 5 तो जहां से ज्यादा 4 है वहां से स्टाइट कीजिए मिन्स आपका पहला वर्ड तो S होगा यह definite हो गया क्योंकि तीन बार 4 है तो यह ही से चेक करना आपको देखिए S के बाद है 6 अगर मैं 1st को ठाओं तो double S से तो कोई संटेंस बनता नी तो यह कैंजिल हो गय यही और तो मेरा सीजन बन गया एक मिनिंग्फुल वर्ड और और ओप्शन हो गया मेरा 3rd करेक्ट ठीक है वह जिसको भी कोईशन में डाउट है कमेंट सेक्श में कमेंट कीज़ेगा आपके डाउट को अगले लेक्चर में जरूर लेने की कोशिश करूंगे और आपको कॉ कौन सी वीडियो और चाहिए है इसके बारे में भी जरूर बताइएगा अपनी राइ रख के जाएए ठीक है नेक्स्ट कोईशन नेक्स्ट कोईशन पर बात करते हैं एक सिकंड वेट कीजिएगा देखिए 45th question 45th है यह कहना में इसका conclusion or statement वाला question कुछ चीटियां तोते हैं कुछ चीटियां कुछ चीटियां तोते हैं ठीक है उसके बाद कहता है सभी तोते सेव हैं यह आंट है कुछ चीटियां तोते हैं यह पैरेट है और सभी तोते सेव हैं यह सभी तोते हैं इसको तो सेब हैं यहां से एपल को निया आंट को भी कवर करेगा ठीक है मैं इसका डाइगनम यहां बनाती हूँ इस टाइप से डाइगनम बनेगा यह आंट है यह पैरेट है ठीक है और फिर यह आपका ये parrot को contain करता हुग आपका कौन है apple apple था बाद में save थे question के लिए तो मुझे वापिस जाना ही पड़ेगा ठीक है तो सभी तोते सभी save तोते हैं तो आपसे पूछ रहा है सभी save क्या सभी apple तोते हैं नहीं apple का तो कुछ एक part ही है parrot में तो नहीं हो गया first तो कुछ चीटिया save है हाँ है क्योंकि ये बाहर वाला apple था ना बाहर वाला और ये parrot है और ये आपका हाँ तो कुछ आंट आपकी ये वाला जो common part था सारा mix हो गया ये ये वाला जो बीच में common part दिख रहे हैं पढ़िए next question क्या है कुछ से निकालिए वीडियो को stop करें question mark है question mark का मतलब की आपको ये दो प्लेस बताने है कि इन दोनों स्थानों पे क्या एगा 8 11 21 15 18 21 22 तो 21 होना अच्छी है मतलब मेरी टोन सुनी है 8 11 21 15 18 21 22 तो 21 होगा ठीक है तो यहां पर आकरी में तो डाल दो 21 21 के साथ ये दो आए ये दो गए ठीक है अब बचा कि हम आग इस में क्या बरे बाइस के बाद वाले में तो देखिए 8 11 21 तो fix हो गया 8 11 में डिफ्रेंस 3 का 15 18 फिर से डिफ्रेंस 3 का 21 फिक्स हो गया फिर 22 में 3 जोड़ोगे कितना हैगा 25 ये अंसर है क्या अंसर करेक्ट है क्या अंसर करेक्ट है 25 और 21 means option number 2 ठीक है next question question number 47 बनाईए question number 47 बनाईए फोन को लगा दिया जाए चार्जिंग पर पढ़िए आप question number 41 की statement हाँ जी पर्ली statement बिंदू x से चलते जेयन्थ पास्चिम की तरफ बढ़ा ये x point है ये x point है x point से बढ़ते हुए पास्चिम की और कौन बढ़ा है जेयन्थ पास्चिम वेस्ट होता है ये west की और बढ़ा कितना 20 ठीक है 20 गया है इसमें हो यहां तो स्टेटमेंट मिसिंग है देखो भई हिंदी में बड़ी गलतियां कर रखी है गलत हो गया यहां से यह देखिए स्टेटमेंट में मिस्टेक है यहां पर इन्होंने 15 मेटर जो दे रखा है इंग्लीश में कि वह वेस्ट की और गया तो 15 गया इन्होंने यहां दिया इन्हीं हिंदी में ठीक है तो इंग्लीश में पढ़ें स्टेटमेंट एक पॉइंट है पॉइंट से एक पॉइंट एक है यहां से जेयंत चला है 15 वेस्ट की और ठीक है यहां से लेफ्ट टन किया 20 यहां से लेफ्ट टन किया 15 यहां से ले which direction is Jent? इस देरेक्शन भी बतानी है अभी वो कौन सी देरेक्शन में है पहला तो यह देखो यह निचे देरेक्शन है यह East, वेस्ट, North, South नीचे वहली कौन सी देरेक्शन है? South तो South direction में है South direction हो गया confirm यह दोनों गए option अभी वो खेह रहा है कितना distance है distance भी बताने है direction भी तो distance direction तो होगी south distance कितना है देखिए ये 20 है तो सामने वाल भी 20 होगा तो 20 और 12 इस x point से वो कितना distance है ये सारा total 20 और 12 32 means आपका पहला answer correct है means आपका पहला answer correct है कि 32 meter और जो direction है वो है south clear जो भी question में दिखका तो आप comment कर दीजेगा next question question number 48 कहता है आधम कोई भी homework नहीं चोड़ेंगे बस आपका homework ये रहेगा कि आपको मुझे बताना है कि आपको ये सारी कि सारी जो series है मेरी चली है बीस questions की खुब मेहनत से बनाई गई है कैसी लगे बस इतना बता दीजेगा मेरे ये ही homework है आपके लिए ठीक है देखिए यहां से कह रहा है 15 फिर है 3 और फिर आपका 27 अब मैं इसमें क्या करूँ कि मेरा 27 बन जाए देखिए 15 तिया तो पैंताली होता है 15 में से 3 minus करोगे 12 होता है 15 का 2 गुना करेंगे तो 30 होता है और उपर जो 3 है वो minus कर दो 3 तो बन गया 27 बन गया 27 15 का 2 गुना कर दो 30 3 minus कर दो ठीक है क्या ये बात आगे वाले में भी follow हो रही है देखते है देखते है आगे वाले में भी follow नीची है आगे कह रहा है 31 का 2 गुना 62 में से 6 minus कर दो 56, बंगी बात है न, अगला क्या है, अगला क्या है, अगला भी तो फोलो कर वाओ न, अगला है, कोशन मार्क, कोशन मार्क का दो गुना, और माइनस नो, बराबर में 81, ठीक है, 81 और 9 आपका कितना हो जगा, 90 और 95, 45 आंसर के साथ आपका 60 आपका का फोलो का फोलो कितना है, कोंसा आपका का फॉपशन का बात है, एค़ाम का फॉटि न का फॉटि फॉटि एट ऑनसर को जाज सोफ साथ, 40 जासर कर रेक्ट व मार्क है, फोलो क् टार प्रॉटि न, एक सिटिंग रोव में बाते हैं, sitting in a row A, P, R, X, S, Z A, P, R, X, X, Z 6 लोग बैठे है 6 लोग एक रो में बैठे है S and Z center में है देखिए 2 इदर से छोड़े 2 इदर से छोड़े 2 इदर से छोड़े center में बिठा दिये हमने S को और Z को S और Z को मैंने बिठा दिये center में A और P extreme end पे है मतलब कि अगर A यहाँ है तो P यहाँ होगा या फिर A यहाँ है हो सकता है तो P यहाँ हो सकता है हमाई पस cases यह हैं कि दोनों extreme end पे है A भी और P भी ठीक है अभी confirm नहीं है कौन का है अब कह रहा है A and P हाँ यह तो होगी ना line R is sitting to the left of A A के left hand side पे कौन है R है देखिए अगर मैं A यहाँ लूँगी तो उसका तो left कुछ ही नहीं इदर अगर मैं A को यहाँ भी ठाती हूँ इसके left में कुछ ही नहीं तो that means आपका यह गलत हो गया that means आपका यह गलत हो गया यह गलत हो गया तो आपका यह सही है A अपनी जगा और P अपनी जगा सही है means इसके left में R है टिक है उसके बद कौन बचा A हो गया, R हो गया एक second wait करें A यहाँ पे बिठाना है यह A की है, यह R की है फिर यह दोनों हो गये P यहाँ हो गया, बचा कौन X बचा ना, X को यहाँ बिठा दो अब कह रहा है Who is sitting to the right of P P के right में कौन है यही अभी जो बिठाया X P के right में X option number 2 correct है question number 49 का option number 2 आज का आखरी question आज का आखरी question आज का आखरी question set number T का मतलब सारे के सारे setों का सबसे आखरी question reasoning का question number 50 50 question देखिए असान question है देखिए क्या कहता है 50 question में कह रहा है find the minimum number of straight lines required to make the given figure कह रहा है कि figure दे रखिए आपको इस figure के अंदर कितनी minimum number of straight line है जिससे यह figure बना है जब भी आपको straight line आज कल यह trend आगे questions का आज कल पहले पूछता था नंबर ओफ ट्राइंगल बताओ number of skewers बताओ number of rectangles बताओ आज कल बूछता है number of straight line बताओ number of straight line निकालने से के लिए हमें क्या करना है दीखिए मैं बताती हूँ जब भी आपको straight line निकालनी हो straight line तब आपको क्या करना है horizontal lines को गिनदो horizontal lines को गिंदो फिर आप vertical lines को गिंदो और फिर आप slant lines को गिंदो slant होती है तिर्ची रेखा किसको गिंदो तिर्ची रेखा को समझ रहे हो समझ लिया ना अपने horizontal रेखा है horizontal होती है यही जैसे मैंने यह बनाई है यह horizontal है vertical रेखा ये और slant रेखा ऐसे तिर्ची ऐसे तिर्ची slant इन सभी को जोड़ देंगे तो हमारी number of straight lines आ जाएंगे clear? आप question पर बढ़ते हैं देखिए question देखो क्या कहता है question देखो क्या कहता है ठीक है अभी देखिए question को start करते है सबसे पहले देखो एक ये रेखा सबसे पहले मैं बना रही हूँ horizontal दूसरी फिर एक ये छोटी सी तीसरी फिर एक ये चोटी ठीक है अब मैं बनाऊंगी चार होगी ना 5 6 ठीक है 6 फिर ये 7 8 ठीक है फिर ये एक सीधी 9 10 11 12 13 14 15 16 17 और कुछ है मेरा देखो डियागरम सेम टूसेम बन गया बन गया बिल्कुल बन गया क्या या मेरा अंसर 17 इसका अंसर क्या होजएगा करेक्ट 17 इसके अंदर horizontal लाइन गिंदो vertical लाइन गिंदो और slant ये तिरची देखाएं जो हैं वो गिंदो तो total number of straight lines आ जाती है जो की मेरी आई है 17 तो मेरा क्या आंसर करेक्ट है 17 के साथ option number 2 अभी मुझे आपको बताना है आप सभी students को एक request है कि ये चीज ज़रूर बटाईएगा इस वीडियो के comment section में कि आपको ये सारे helpful लगे या नहीं लगे lectures तो इसके बाद आपको कौन सा नारी वीडियो मिल जाएंगी तो फिर तिल दन बबाई थैंक्स फो वाचिंग दे वीडियो और अच्छा लगाओ तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब फिर से कर सकते हैं बोल रही हूँ तो थैंक यू, बबाई